नमस्कार बच्चों, Maths with PK में आप सभी का वेलकम। क्लास 10 मैथमेटिक्स के चैप्टर 2 में EXERCISE 2.2 हमने स्टार्ट कर रखी थी। लेक्चर 7 में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड का कंप्लीट सॉल्यूशन। इसमें 1 से लेकर 6 तक है ना, टोटल 6 क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर ही, उन सभी का सॉल्यूशन देखेंगे। और आशा करता हूँ कि आप लोगों ने पीछे का लेक्चर देख लिया होगा 6 नंबर, और, और भी पीछे के जितने भी वो सारे देख लिए होंगे। नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज़रूर देख लें, ठीक है। और लेक्चर्स के हिसाब से चलें, हर एक लेक्चर को देखते जाएँ, तभी आप लोगों को एक बेहतर सही ढंग से मैथमेटिक्स क्लास 10 की समझ में आएगी, ठीक है। और देखते रहें बस। चलो स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या कह रहा है, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों के योग sum of zeros and product of zeros, गुणनफल साथ में, वो आपको दिए हुए क्रम से है। फर्स्ट नंबर जो नंबर है यहाँ पे वन अपॉन फोर, जैसे फर्स्ट में बात करें वन अपॉन फोर जो वो सम ऑफ जीरोज़ है, शून्यकों का योग है, और माइनस वन शून्यकों का गुणनफल। आपको द्विघात बहुपद क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालना है, फाइंड आउट करना है। तो हमको फाइंड आउट करना है, हमको पहले से पता है कि किस फॉर्म में होता है द्विघात बहुपद। देखो a x square plus b x plus c, इसी फॉर्म में तो होता है द्विघात बहुपद, है ना। तो अपन क्या करेंगे, मान लेंगे, सपोज कर लो कि let the polynomial, the polynomial be a x square plus b x plus c and suppose, and suppose zeros are alpha and beta. इसके जो शून्यक है वो क्या है, अल्फा और बीटा है, ठीक है। हमने शून्यक मान लिए और द्विघात बहुपद मान लिया जो इस फॉर्म में है, इसको अपन पी एक्स बोल सकते हैं, ठीक है ना। ये पी एक्स हो गया, ओके, अक्स का द्विघात बहुपद है। नाउ हमको जो दिया हुआ उसके, उसके ऊपर आते हैं। According to question, according to question, question में क्या कह रहा है कि वन अपॉन फोर जो है फर्स्ट नंबर में दिख रहा है आपको वन अपॉन फोर, ये सम ऑफ जीरोज है, यानी कि अल्फा प्लस बीटा जो है वो आपको दिया हुआ है वन अपॉन फोर, और सेकंड वाली माइनस वन वाली जो वैल्यू है वो है अल्फा गुणा बीटा, और वो आपको माइनस वन दे रखा है, ठीक है। अब बच्चों मैंने आपको बताया था पिछले क्वेश्चन में कि वन अपॉन फोर जो यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा है इसके बराबर क्या होगा, माइनस बी अपॉन ए, और अल्फा गुणा बीटा के भी बराबर क्या होगा, इक्वल क्या होगा, सी अपॉन ए, ठीक है। यहाँ पर बच्चों हमने जो माना ना a x square plus b x plus c, है ना, इसमें हमें ए बी सी की वैल्यू चाहिए। अगर हमने ए बी सी की वैल्यू निकाल ली और वो यहाँ पे पुट कर दी तो आपके पास में द्विघात बहुपद आ जाएगा, ठीक है।
तो हम क्या करते हैं, ए बी सी की वैल्यू कहाँ से निकालते हैं, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा गुणा बीटा से, जो हमको दिया हुआ था। दोनों में देखें हम तो दोनों में ए जो वो कॉमन है, हमें कॉमन वाली वैल्यू पहले देखनी है। अगर मैं ए चार ले लूँगा तो यहाँ पे तो चार नहीं है, तो ए दोनों जगह पे होना चाहिए इक्वल, ठीक है। इक्वल कैसे करेंगे, देखो फर्स्ट में फोर नंबर फोर है वैल्यू ए की, तो यहाँ भी मैं फोर बनाऊंगा, तो ऊपर नीचे फोर से कर दूंगा मल्टीप्लाई, तो आपको सी अपॉन ए क्या मिल जाएगा, माइनस फोर अपॉन फोर, ठीक है। अब यहाँ से मैं कंपेयर करता हूँ तो मैं बोलूँगा यदि आपके पास में ए की वैल्यू फोर है, ठीक है, तो बी की वैल्यू कितनी होगी, देखो यहाँ पे बी की वैल्यू माइनस वन होगी, देन बी इक्वल हो जाएगा आपके पास में माइनस वन, क्योंकि वन इक्वल है minus B, one equal minus B है, दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई किया बच्चों तो बी इक्वल माइनस वन होगा, ठीक है। और सी इक्वल कितना आएगा, देखो कंपेयर कर रहे हैं तो सी इक्वल माइनस का फोर, ठीक है। तो बेसिकली आपको करना क्या है, इस फॉर्म में द्विघात बहुपद को मानना है और फिर ए बी सी की वैल्यू अल्फा प्लस बीटा और अल्फा गुणा बीटा से निकालनी है। उसमें आपको देखना है कि कॉमन जो वो एल्फ ए है, ठीक है ना, कॉमन कौन है, ए है, ए की वैल्यू दोनों में इक्वल होनी चाहिए, इक्वल कर लो, इक्वल करने के बाद में वो तीनों वैल्यूज वहाँ से उठा लो ए बी सी की, ठीक है। अब ये वैल्यूज हम पुट कर देंगे, देन पी एक्स इक्वल क्या हो जाएगा, यहाँ पुट कर दो, ए की जगह पे फोर तो फोर एक्स स्क्वायर, बी की जगह पे माइनस वन तो माइनस एक्स, और सी की जगह पे माइनस फोर, ये आपका वो द्विघात बहुपद हो गया, ठीक है, क्वाड्रेटिक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो गया, ठीक है। सेकेंड नंबर पे आइए, सेकेंड नंबर में आपको काम तो वही करना है मानने वाला, ठीक है, वैल्यूज हम देख लेंगे। तो let polynomial be P x equal a x square plus b x plus c and suppose, यहाँ साथ में ये भी सपोज कर लो अल्फा और बीटा जो शून्य का है ना, zeros are zeros are alpha and beta. अब यहाँ पर द्विघात बहुपद है तो ध्यान रखिए दो शून्य होंगे हमेशा, ठीक है ना, टू जीरोज होंगे। अब देखो आगे, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आते हैं अपन, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखो बच्चों क्वेश्चन में आपको दे रखा है सेकेंड नंबर में देखो root two one upon three, तो रूट टू जो है वो अल्फा प्लस बीटा है, फर्स्ट नंबर जो वो अल्फा प्लस बीटा होगा, तो अल्फा प्लस बीटा हो गया रूट टू, ओके। और अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएगा, सेकेंड नंबर वाली वैल्यू क्या है देखो वो है वन अपॉन थ्री, ठीक है।
Product of zeros one upon three. आपको पता है अल्फा प्लस बीटा तो होता है minus b upon a, okay, और अल्फा गुणा बीटा होता है सी अपॉन ए, ठीक है जी। आप बताओ ए की वैल्यू क्या होगी, यहाँ आ रहा है थ्री, थ्री बढ़ा है ना, इसमें भी थ्री बना लेंगे तो ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ ये वैल्यू क्या बन जाएगी, थ्री रूट टू अपॉन में थ्री। दोनों जगह पे ए की वैल्यू थ्री, यहाँ भी थ्री बन गई ना, तो अपन बोलेंगे कि यदि देखो यहाँ पे ये वैल्यू नहीं आई है कि ए के बराबर तीन नहीं आया, ठीक है ना, क्योंकि ये यहाँ पे रेशियो के अंदर वैल्यू चल रही है, माइनस बी और ए का रेशियो है, ठीक है। तो अगर हमने ए की वैल्यू तीन ले ली तब बी जो है वो माइनस थ्री रूट टू हो जाएगा, अगर हमने ए की वैल्यू थ्री ले ली तो सी की वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक है। अगर हमने यहाँ पर ए की वैल्यू मान लो ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो सिक्स बन जाएगा ए, ठीक है ना। अगर यहाँ पे माइनस बी अपॉन ए बराबर है थ्री रूट टू, ठीक है, अपॉन में थ्री, ऊपर नीचे मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो नीचे कौन बन जाएगा, ए की वैल्यू सिक्स बन जाएगी। ऐसे मैं यहाँ पे कर दूंगा मल्टीप्लाई, तब बी की वैल्यू भी चेंज हो जाएगी और सी की वैल्यू भी चेंज हो जाएगी, ठीक है। यानी कि ऐसे और भी बहुत सारे, ऐसे और भी बहुत सारे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बन सकते हैं, ठीक है ना। हम तो उनमें से एक ले रहे हैं। तो इफ़ ए इक्वल आपके पास में थ्री है, देन बी इक्वल क्या हो जाएगा, देखो यहाँ से कंपेयर करो, minus b equal three root two, तो b equal minus three root two और सी इक्वल वन, ठीक है। ये वैल्यू हो जाएगी तो आप बोलोगे पी एक्स इक्वल क्या, ए की value three x square minus three root two x plus का वन, ये आपका वो द्विघात बहुपद हो गया। आ रहा समझ में? थर्ड नंबर देखो बच्चों, थर्ड नंबर में आपको मानना तो वही है, ठीक है। Let polynomial be P x equal a x square plus b x plus c, और जीरोज ले लो यहाँ पे, ठीक है, जीरोज अल्फा एंड बीटा, ठीक है। अब यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आ जाओ, शॉर्ट में लिख दूँ क्या, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। देखो जी अल्फा प्लस बीटा दिया आपको, एक तो एक अल्फा इंटू बीटा दिया हुआ है। सबसे पहले देखते हैं थर्ड नंबर में अल्फा प्लस बीटा क्या दिया हुआ है। देखो बच्चों अल्फा प्लस बीटा जीरो है और alpha into beta root five है, ठीक है, जीरो और ये रूट फाइव, यानी ये तो है माइनस बी अपॉन ए की वैल्यू और ये है सी अपॉन ए की वैल्यू। नीचे जीरो के भी नीचे एक ले सकते हैं और रूट फाइव के नीचे भी एक ले सकते हैं। दोनों जगह पे ए की वैल्यू वन बन चुकी है, तो अपन बोलेंगे इफ़ ए इक्वल वन है then बी इक्वल ज़ीरो हो जाएगा यहाँ से और सी इक्वल रूट फाइव, ठीक है। तो पी एक्स कितना आ जाएगा, पी एक्स इक्वल ए की वैल्यू वन तो one into x square, B की वैल्यू जीरो तो plus zero into x, C की वैल्यू रूट फाइव। तो one into x square x square होता है, जीरो इंटू एक्स जीरो होता है, उसको लिखना नहीं है, तो प्लस में रूट फाइव। ये आपका आंसर हो गया। आ रहा बच्चों समझ में अच्छे से। नेक्स्ट देखो फोर नंबर, फोर नंबर में आपको वन वन दे रखा है, ठीक है। तो वैसे आप लोग कर सकते हो, वही काम करना है। Let polynomial b P x equal a x square plus b x, इस फॉर्म में हमने ले लिया और जीरोज हमने ले लिए, and zeros alpha and beta. तो according to according to question according to question क्या हो जाएगा, alpha plus beta equal one, alpha into beta equal one, ये माइनस बी अपॉन ए की वैल्यू और ये सी अपॉन ए की वैल्यू। देखो वन है ना, इसको मैं लिख लूँ क्या, ऐसे लिख लेता हूँ, वन अपॉन वन, नीचे वन ले लिया मैंने, और ये जो वन है इसके नीचे भी मैंने वन ले लिया। ए की वैल्यू तो वन हो ही चुकी है दोनों जगह पे, तो अब निकाल लोगे, if a equal one then b की वैल्यू क्या होगी, बी इक्वल माइनस वन, क्योंकि माइनस बी इक्वल वन है तो बी इक्वल माइनस वन हो जाएगा, बी इक्वल माइनस वन और सी इक्वल, देखो यहाँ से सी इक्वल वन है, ठीक है। तो पी एक्स क्या हो जाएगा, पी एक्स यहाँ से हो जाएगा ए वन है तो वन गुणा x square, b minus one है तो माइनस वन गुणा एक्स, और सी वन है, सी है वन, ठीक है। तो one into x square x square, minus one into x minus x, और ये हो जाएगा प्लस का वन, ठीक है। अब फाइव नंबर देखते हैं बच्चों। फाइव नंबर में आपको minus one upon four, one upon four दे रखा है, ठीक है। देखो जी यहाँ पे काम आपको वही करना है जी, लेट पॉलिनोमियल बी क्या होगा, P x equal a x square plus b x plus c, and zero जिसके ले लेते हैं अपन अल्फा एंड बीटा, ओके। अब आते हैं according to according to question. देखो बच्चों according to question alpha plus beta आपको दिया हुआ है और अल्फा गुणा बीटा दिया हुआ है। अल्फा प्लस बीटा क्या है, minus one upon four. First number जो वैल्यू है वो alpha plus beta, second number alpha into beta, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन अपॉन फोर, ये होता है माइनस बी अपॉन ए और ये होता है सी अपॉन ए। दोनों में ए की वैल्यू फोर दिख रही है, ठीक है, कॉमन है। तो अपन बोलेंगे अगर ए आपके पास में फोर है तो उस कंडीशन में बी क्या होगा, देन बी आपके पास में होगा, देखो minus b equals to minus one, तो बी इक्वल्स टू वन होगा और सी इक्वल वन होगा। तो आपके पास में पी एक्स क्या हो जाएगा, देन पी एक्स इक्वल आपके पास में होगा ए की वैल्यू फोर तो फोर एक्स स्क्वायर, बी की वैल्यू वन तो एक्स, सी की वैल्यू वन तो प्लस वन, ये आपका आंसर हो गया। सिक्स नंबर वही काम करना, let polynomial be P x equal a x square plus b x plus c, और जीरोज ले लो इसके, शून्य के ले लो, अल्फा एंड बीटा। अब according to according to question, ठीक है, ए टी क्यू लिख दिया मैंने शॉर्ट में, alpha plus beta, alpha into beta. हाँ जी, अल्फा प्लस बीटा क्या दिया हुआ और अल्फा इंटू बीटा क्या दिया हुआ देख लेते हैं। अल्फा प्लस बीटा है फोर, अल्फा इंटू बीटा है वन, ठीक है, फोर वन वैल्यू दे रखी है। अल्फा और बीटा की वैल्यू नहीं है कि अल्फा वन अल्फा फोर है बीटा वन है, ऐसे मत सोच लेना, कई बच्चे सोच लेते हैं। अल्फा प्लस बीटा फोर है और अल्फा इंटू बीटा वन है। Alpha plus beta minus b upon a होता है, अल्फा गुणा बीटा सी अपॉन ए होता है। फोर को मैं लिख लेता हूँ फोर अपॉन वन, और इसके नीचे मैंने वन ले लिया। ए की वैल्यू यहाँ भी वन और यहाँ भी वन, दोनों जगह पे सेम होनी चाहिए। तो इफ़ ए इक्वल अगर वन है तो बी इक्वल कितना होगा, देन देन बी इक्वल, देखो माइनस बी इक्वल फोर है तो बी इक्वल माइनस फोर, ठीक है, और सी इक्वल वन हो गया। देन पी क्या, पी एक्स क्या हो जाएगा, बहुपद क्या हो जाएगा, द्विघात बहुपद। ए की वैल्यू वन है तो ए एक्स स्क्वायर ये था ना, a x square plus b x plus c, a की वैल्यू वन है तो एक्स स्क्वायर, बी की वैल्यू माइनस फोर तो माइनस फोर एक्स, सी की वैल्यू वन है तो प्लस का वन, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, तो यहाँ हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड हो जाता है कंप्लीट। वीडियो आप लोग को कैसा लगा बच्चों प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना, और अच्छा लगा हो तो लाइक और एक बढ़िया सा कमेंट कर ही देना, शेयर जरूर करना सभी दोस्तों को। नया चैनल है आप लोगों के लिए, ठीक है, और नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करना जी, और नहीं किया हो तो कर लेना सब्सक्राइब। ओके, थैंक यू, जय हिंद।